जय हिंद साथियों, देखिएगा आज आपको पता होगा कि आज का जो पेपर है वो किस तरीके से पेपर आया था, वो थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा कि चारों सब्जेक्ट में से आपको थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा ध्यान देना है। पेपर का लेवल कैसा था, सारी चीज़ों पर अब थोड़ा थोड़ा हम ध्यान ज़रूर इस पर डालेंगे और जैसे ही फ्री होते हैं ज़रूर आपको बोर्ड के माध्यम से पूरी चीज़ें समझाई जाएंगी। यहाँ पर आप देखिएगा पेपर का लेवल, अब मैं आपको बता दूँ जैसे जो बच्चों के द्वारा जो रिव्यू दिया गया है और बताया गया है कमेंट में, कम्युनिटी में कि सर पेपर का लेवल क्या था। देखिएगा पेपर का लेवल जो विद्यार्थियों ने बताया वो ये बताया कि सर पेपर का जो लेवल था वो इजी टू मॉडरेट था। क्या था? इजी टू मॉडरेट था, मतलब कि डिफ़िकल्ट नहीं था। ठीक है, सबसे बड़ी बात है कि डिफ़िकल्ट ना होना, मतलब अगर बच्चे ऐसे बोलते कि सर जी बड़ा डिफ़िकल्ट था, बड़ा हार्ड था, मतलब समझ रहे ना कि वो ऐसे हार्ड व्यक्ति तभी बोलता है जब औसतन रूप से ये फील हो जाए कि क्वेश्चंस का लेवल कुछ अलग ही है, जो पढ़ा था वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तब तो हार्ड बोलेगा। और अगर उसे लग रहा है कि हाँ मेरे अगर मेरे अगर डेढ़ सौ क्वेश्चन है तो सीधी सीधी बात है कि अगर मैंने सौ सवा सौ क्वेश्चन कर दिए, मतलब वो फील करेगा कि यार पेपर बड़ा अच्छा था। यस ना, ऐसे ही क्योंकि पेपर एग्जाम हॉल के अंदर आप जानते हैं कि वो एक प्रेशर अलग ही होता है, उस प्रेशर में बड़े अच्छे अच्छे सीधे सीधे सवाल भी जो होते हैं वो गलत हो जाते हैं, बाद में आके रिग्रेट होता है। कम से कम आठ से दस सवाल ऐसे आपके साथ में भी रहे होंगे जो आसान थे, आप एकदम सही लगाना चाह रहे थे लेकिन साइड वाले से पूछ लिया या फिर आपको लगा कि आपने एकदम राइट टाइम पर जो है आपने गलत रॉन्ग कर दिया, ये ऐसा हो सकता है। तो इजी टू मॉडरेट था। जो भी आगामी जो भी शिफ्ट आने वाली हैं चौबीस, पच्चीस, तीस, इकतीस की, उनमें उनमें आप एकदम कॉन्फिडेंट के एकदम कॉन्फिडेंस के साथ में जाइएगा। ऐसा बिल्कुल मत फील करिएगा कि यार देखो पेपर जो है बाकी जो विद्यार्थी हैं वो पेपर बहुत हार्ड बता रहे हैं और फिर यार हमारा क्या होगा। अगर आप ऐसा सोचेंगे तो अब आप बहुत कुछ कर भी नहीं सकते हैं, बस रिवीजन के अलावा बताइए कुछ नहीं कर सकते। आप अपने कॉन्फिडेंस को बिल्कुल जो है बहुत कम कर देंगे, जो कि आपके लिए घातक साबित हो जाएगा। आपने जो तैयारी किया है फुल कॉन्फिडेंस में रखिए कि यार एकदम जो है मैं पेपर को अच्छे से करके आऊँगा, ये अपने अंदर एक आत्मविश्वास होना चाहिए। और अगर आप चारों तरफ दे, देखते रहोगे, कमेंट कमेंट चेक करते रहोगे, बच्चों के द्वारा रिव्यू ज़्यादा पूछते रहोगे तो दिक्कत हो जाएगा। आप पेपर देखिए, आप खुद देखिए, किसी की सुनो मत, ये बात है। अच्छा देखिए, अब मैं बात करता हूँ जैसे मैथ की, तो देखो भाई मैथ का थोड़ा सा जो पेपर है वो मॉडरेट टाइप का आ रहा है जैसा मुझे बताया, और मॉडरेट टाइप का आ रहा है मतलब कि आराम से आप जो है अगर आपने बेसिक कर रखा है तो आराम से आप दस से बारह प्रश्न कर जाएंगे। अगर आपका थोड़ा और अच्छा कर रखा है तो आराम से जो है वो लगभग जो है पंद्रह से अठारह क्वेश्चन कर जाएंगे। लेकिन इस पेपर में अब जैसे मॉर्निंग की फर्स्ट शिफ्ट के पेपर में आप देखेंगे तो कम से कम जो है ना बाईस से पच्चीस सवाल आए मैथ के अंदर, जो जो कि पहली बार हुआ है कि इतना ज़्यादा सवाल मैथ से पूछ लिया गया हो। इधर आपका रीजनिंग देख लीजिएगा, मानसिक अभिरुचि जो है वो बिल्कुल नहीं पूछी गई है, जो पहले पेपर में आई थी वो इस बार नहीं देखने को मिली है। बाकी जो टॉपिक आपके सिलेबस में थे रीजनिंग में से वही आए, मतलब रीजनिंग में आप बहुत अच्छा स्कोर कर जाएंगे, नो डाउट। अब बात कर लेते हैं सर जी जी के जी एस की।
अब जीके जीएस में तो भैया सीधी सीधी बात है, जीके जीएस मॉडरेट कहना एकदम उचित रहेगा, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि आप जीके जीएस में कि आप जो आ, कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन ना कर पाए हों, ऐसा नहीं है। बेसिक सवाल भी, भी उतने थे कि आराम से आप पंद्रह से बीस सवाल कर सकते थे। तो ये आपका जीके जीएस का हो गया। अच्छा, हिंदी की बात कर लेते हैं तो हिंदी का जो लेवल था वो वो मॉडरेट टाइप का था, उसमें कुछ चीज़ें ऐसी थी जो थोड़ी सी आपको नहीं देखने को मिली होंगी, तो आराम से, लेकिन फिर भी आप हिंदी के अंदर 25 से 28 क्वेश्चन आराम से आराम से कर सकते थे, इतना आप कर सकते थे। समझ में आ गया। तो मैथ थोड़ा सा ज़्यादा आया, रीजनिंग ज़्यादा हार्ड नहीं आया, रीजनिंग आपने देख लिया होगा, इधर आपने हिंदी को भी देख लिया। तो मैं बस ओवरव्यू बस यही देना चाहूँगा कि आप औरों की बातों को सुन करके अपने कॉन्फिडेंस लेवल को जो है वो कम ना करें, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। इस टाइम पर आपको किसी का सुनना नहीं है, आपका जो मन है, आपकी जो तैयारी है उसके अनुसार आपको जाना है, ठीक है। सकारात्मक रहिएगा, पेपर देख लो, पेपर का रिवीजन कर लीजिएगा। और एक और बात सुन लो, जब आप पेपर आप खुद लगाएंगे ना, पीडीएफ आगे आप खुद लगा रहे हैं उसे, और आपके क्वेश्चन ज़्यादातर गलत हो गए उसमें, अब आप एकदम टेंशन में आ जाएंगे, यार ये तो जेन्युइन पेपर है, मैं इसमें देखो यार ये सवाल तो मुझसे हुआ ही नहीं है, इसका तो आंसर ही नहीं निकल रहा है। तो आप देखिए बहुत सारे चैनल हैं जहाँ पर इनका सोल्यूशन करवा दिया गया है, वहाँ से आप देखेंगे तो आपका एकदम समझ में आएगा, समझ में आता रहा है, तो वहाँ से आपको कॉन्फिडेंस आपका बूस्ट होना चाहिए, ना कि कॉन्फिडेंस को डिक्रीज़ कर दिया जाए। इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। बाकी ओवरऑल पेपर ऐसा है कि आपने जो भी तैयारी कर रखा है वो आपको आराम से एक सीट दिला जाएगा, ये मैं सौ परसेंट दावे के साथ कह सकता हूँ। चलिएगा, अपना ध्यान रखिएगा। बाकी मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगला वीडियो रिव्यू के लिए। धन्यवाद।